नमस्कार आप सभी लोगों को जिनका सने, जिनकी प्रेरना मुझे मॉटिवेट करती है हर रोज एक नए वीशे पे बातचीत करने के लिए आप लोगों ने बहुत सारे आज पित्रपक्ष से रिलेटिट प्रशन किये हैं वट्सेप पे और बहुत लोग इस पारे में भी कन्फ्यूस थे कि कब से तर्पन शुरू होगा और कितने दिन तक रहेगा और इन दिनों में क्या कोई नई चीज खरीद पाएंगे या नहीं कर पाएंगे और कौन से उपाई हैं जो इन दिनों में करने से ज्यादा फल मिलते हैं ज्यादा अच्छे रिजर्ल्स आते हैं घर के अंदर जो भी परेशानिया वो लोग झेल रहे हैं वो कैसे उनसे उन्हें मुक्ति मिलेगी चुटकारा मिलेगा तो बहुत ही अच्छे प्रशन है सबसे पहले आज मैं एक न्यूस पेपर में काटिंग देख रही थी पढ़ रही थी और जुना अखाड़ा हरिद्वार के महमंड लेश्वर अवधेशानन गिरी जी ने भी बहुत अच्छे से इस पारे में एक व्याख्यान दिया है जो कि बहुत ही मेरे को तो बहुत अच देवी मा के आगमन के बीच के दिनों में पित्र धर्ती पे आते हैं सुक्षम रूप में और ये दिन जब वो सुक्षम रूप में हमारे आसपास रहते हैं तो उन्हें खुशी मिलती है जब हम कोई नई वास्टों करेते हैं कुछ अच्छा करते हैं क्योंकि ये दिन जो र मुताबिक जब पुराने समय में लोग अपने पित्रों के लिए इस पक्ष के अंदर पूजा पाट में लगे रहते थे उस समय उनके पास समय ही नहीं बचता था और बाकी काम करने का लेकिन आज तो आधुनिक यूग है बहुत सारे सुख सुविधाएं हैं और हम लोग तरीके हैं बहुत सारे पंडिप और बहुत सारे जो इस चीज का ग्यान रखते हैं वो हमारी मदद करने के लिए ततपर रहते हैं और आजकल हाउस होल में भी पहले की तरह तो कुछ नहीं रहा कि हर चीज को उसी टाइम आटा भी बनाना है तो पहले गहुपिस नहीं यह हमें है तो एक यह जो पारंप्रा चली आ रही थी उसको रूडी बाद में कनवर्ट कर दिया गया अधर्वाइस कोई भी नई चैस आप ख्रेच सकते हैं हमारे पित्र हमारे पुराने पीडी दर पीडी से चले आ रहे हमारे बड़े लोग हैं वो अगर सुक्षम रूप में हमें खुश देखेंगे जिसमें हमें फलते फुलते देखेंगे तो उन्हें उनके आत्मा और थ्रिप्त होगी उन्हें और ज़्यादा कुछ यह मिलेंगी दूसरी चैस इन दिनों में सबसे ज़्यादा लाब देने वाले दो उपाए आपको करने हैं एक तो पित्रों की ज कुछ उडयागे तो पित्रे चीज जनमपत्रियों में पंडित लोग बतारते रहते हैं जो लोगों को मालूँ है कि उनकी जनमपत्री में पित्रों उन्हें इससे रहात मिल जाएगी दूसरी चीज आपने बुद की दिशा मिए नौर्थ की डारेस्षन में बुद की दिश आगमन के रास्ते खुल जाएंगे और आपके घर में बरकत आनी शुरू हो जाएगी नौर्थ की डारेक्शन में ही आपने जहां से कुबेर जी को स्थापित किया जाता है वहीं पे ही आपने पारेथ शिबलिंग को रखना है जो कि आपके अंगूठे के पोर जितना हो मतला बहुत बड़ा नहीं रखना आपने कम से कम आदे इंच का हो तो बहुत शुपफल देगा आप दो पाई अगर कर लेंगे तो गनेश्ची के अरादना तो अब करी चुके हो पिछले कुछ दिनों में दस बारा दिन अब गनेश्ची की पूरी धर्ती के उपर पूरे ब्रम् करेंगी मेरा यह अनुभव है और मैं आशा करते हूं कि अगर आपने यह दो पाई कर लिए तो आप मुझे बहुत अच्छी रिस्पॉंस देंगे रिजल्स देंगे थन्यवाद नमस्कार